शुरू हो चुका है बिग बॉस का असली खेल। नॉमिनेशंस की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। क्या होने वाला है आज रात बिग बॉस में खास बताने वाली हूँ वीडियो में, क्योंकि कईयों के चेहरे सामने आने लगे हैं। दोस्तों, बिग बॉस एक टास्क देते हैं जो पवित्र पूनिया आके घर वालों को बताती हैं और टास्क का नाम है ज्वेल थीफ। nomination से बचने के लिए इसमें जीतना होगा और इस बार गर्ल्स वर्सेस बॉयज़ है। गर्ल्स की टीम का leader कौन? शुक्ला। बॉयज़ की टीम का कौन है? गौहर और हिना। लेकिन इसमें मुझे हिना का रोल कम दिख रहा है, मुझे गौहर का रोल ज़्यादा दिख रहा है और जो गौहर हैं वो रानी बनाई गई हैं और जो लड़के हैं उनको ज्वेलरी को बचाना है और जो लड़कियाँ हैं उनको ज्वेलरी को लूट कर लेकर जाना है। ज्वेल थीफ है वो, ज्वेलरी चुराने वाली है वो। तो भाई यहाँ पर टास्क होता है शुरू और सिद्धार्थ शुक्ला अपनी लड़कियों को पूरी ट्रेनिंग देते हैं। सारा, रुबिना, निक्की, जैस्मीन, पाँचों की पवित्रा, पाँच लड़कियों को वो फुल ट्रेनिंग देके बोलते हैं कि तुम्हें वहाँ से ज्वेलरी लेकर आनी है। सिद्धार्थ शुक्ला का गेम सेट है, जैसे बिग बॉस सीज़न तेरह के दौरान था कि जियो, मरो, लड़ो, कुछ भी करो, पर जीतो। भैया लड़कियाँ अपनी जी जान लगा देती हैं और जीत जाती हैं, लेकर आ जाती हैं वहाँ से। लड़के नहीं बचा पाते हैं। हिना खान पपीता खाती हुई मज़े ले रही होती हैं और कह रही होती हैं, बहुत बढ़िया, मज़ा आ रहा है। यहाँ पर लड़के जो हैं वो भड़कने लगते हैं और उनके साथ साथ गौहर खान भी बहुत ज़्यादा भड़कने लगती हैं और गौहर कहती हैं कि ये गलत है। टास्क इस तरह से नहीं खेला जाता है कि आप बदतमीजी करें, आप लड़ें, आप छीना झपटी करें, उसके बिना भी टास्क होता है। तुमने इसी तरह सीज़न तेरह में करा था, ये सीज़न तेरह नहीं है। तो सिद्धार्थ शुक्ला बोलता है ये सीज़न सात भी नहीं है, तुम अभी तक सीज़न सात में जी रही हो, ये सीज़न चौदह है। सिद्धार्थ और गौहर आमने सामने। सिद्धार्थ अपने दिल की भड़ास निकालता हुआ, जिस तरह से गौहर खान ने सिद्धार्थ को लेकर कमेंट्स किए थे, उसका जवाब देता हुआ सिद्धार्थ शुक्ला आज रात को आपको नज़र आने वाला है। यहाँ पर जो लड़के हैं वो भी ये कहते हैं कि ठीक है यार, जब इस तरह से खेलना है तो इसका फ़ायदा नहीं है, इसका मतलब नहीं है। और इसी बात पर इजाज के साथ भी सिद्धार्थ शुक्ला की बहस होती हुई नज़र आने वाली है आपको। इजाज खान से सिद्धार्थ कहेंगे कि जीते हैं हम और लड़कियों ने जीता। जहाँ पर इजाज कहेगा कि आपको लड़कियों को इंप्रेस करने के चक्कर में रह गए हम। हम लड़कियों को टच नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने बदतमीजी नहीं की। बदतमीजी से टास्क नहीं जीता जाता है। हम चाहते तो हम लड़कियों को एक मिनट में धक्का दे के बचा सकते थे ज्वेलरी को, लेकिन हम लड़कियों के साथ छीना झपटी, झोर झपटी नहीं कर सकते हैं। जहाँ पर सिद्धार्थ शुक्ला ये कहता हुआ नज़र आता है कि बॉस, ये गेम है। और सच में हमने देखा था सिद्धार्थ शुक्ला सीज़न तेरह में ये नहीं देखते थे कि लड़का खेल रहा है या लड़की खेल रही है, गेम है और हर कोई इक्वल है। और सिद्धार्थ शुक्ला भी यही मानकर चलते हैं गेम में हर कोई इक्वल है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, क्योंकि nomination की गाज तो लड़के पे भी उतनी ही गिरेगी जितनी लड़की पे गिरेगी। वेल, दोस्तों, what you have to say, क्या लग रहा है सिद्धार्थ शुक्ला फिर से सीन को पलटते हुए नज़र आ रहे हैं? पूरी तरह से सिद्धार्थ शुक्ला ही बिग बॉस सीज़न चौदह में छाए हुए हैं, लेकिन अब इजाज के भी असली रंग सामने आने शुरू हो गए हैं। कमेंट्स में मुझे जरूर लिखकर बताएँ, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। Good bye guys.